नमस्कार साथियों, आप देख रहे हैं कलाकारों की बात, मैं हूं vipin dehati। साथियों, आज मैं अयोध्या के एक कथा व्यास जी उनके पैतृक आवास पर हूं और यहां पर मुझे मिले हैं। आइए सबसे पहले इनसे परिचय करवाता हूं और इनके बारे में कथा करने लगे, पहले क्या थे, अब क्या हैं, आने वाले समय में क्या विचार है, ये सारी चीज़ें आपसे बात करवाऊंगा और महाराज जी से मिलवाऊंगा। सबसे पहले महाराज जी, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। मैं सबसे पहले आपका नाम और परिचय जानना चाहूँगा।
सादर जय सिया राम।
जी।
पहले तो आपको और आपके चैनल को अपना अनमोल समय निकालने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
जी, साधुवाद, आपको भी प्रणाम है। महाराज जी, सबसे पहले आपका परिचय मैं अपने दर्शकों को बताना चाहूँगा, आपका परिचय क्या है?
मैं मैं manishshukla, लोग प्यार से PujyaManishBhaiyaji कह करके पुकारते हैं।
जी। जी।
और आप सबकी महती अनुकंपा के कारण इस नाम से बहुत सारा प्यार और दुलार प्राप्त होता है। भागवत कथा, राम कथा, देवी भागवत, पुराणों की कथा का वाचन इस छोटी अल्प बुद्धि और अल्प वाणी के द्वारा जो कुछ हो सकता है भगवान के चरणों में अपने भाव को समर्पित करते हैं।
जी। जी, जी, जी। जी। आपके मन में सब सारे माँ बाप बच्चों बच्चों को अपने पढ़ा लिखा कर I A S, I P S, doctor और बहुत सारी नौकरियां दिलवाना चाहते हैं। आपके मन में कैसे आया कि हम राम कथा, भागवत कथा, शिव पुराण और सारी कथाओं को ही गाएं, भगवान के भजन ही क्यों करें? आपके मन में ऐसा विचार कहाँ?
ये अपना लगाव था।
जी।
पहले तो हम लोग छोटे-छोटे थे तभी से ही, अ, कहीं पर रामायण की मंडलियाँ होती थी तो वहाँ पर बैठ कर के मजीरा बजा कर के
घर वाले नहीं मना करते थे आपको?
घर वाले, गांव वाले और जितने भी जानने पहचानने वाले थे सब लोगों ने बहुत रोक टोक लगाई, लेकिन जिसका मन जहाँ पर लग गया फिर उसको कोई रोक नहीं सकता।
जी। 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 तो बचपन से आप इसी लाइन में घुसे गए, इसके पहले और कुछ आपने काम किया है अपनी इस इतनी उम्र में?
जीवन बड़े संघर्षों से गुजरा है। सबसे पहले मैं साइंस साइड का स्टूडेंट था।
जी।
पहले मैंने इंटरमीडिएट साइंस साइड मैथ से किया।
जी।
फिर उसके बाद में विचार आया, सब लोग कहने लगे कि मेडिकल लाइन पकड़ते तो अच्छा होता।
जी।
फिर मैंने बायोलॉजी से इंटरमीडिएट किया।
अच्छा।
और इसी दौरान ये जो कार्यक्रम चल रहा था, इस दौरान हमारे जो संगीत लाइन का कार्यक्रम था, थोड़ा बहुत हारमोनियम बजाना, गाना, राम, हाँ, ये सारा कार्यक्रम चल रहा था।
जी। मतलब इसी पढ़ाई के दौरान आपने सीख लिया था? जी।
रामायण इत्यादि गाते थे और अपना कथाओं में भी जाते थे, पूजन वूजन कराते थे, भजन वजन गाते थे।
जी। जी। जी।
कथा का कार्यक्रम चलते चलते फिर एकाएक प्रभु की और सदगुरुदेव भगवान की महती अनुकंपा हुई।
जी।
गुरु जी ने बताया कि बेटा आप श्री रामचरितमानस का पाठ करो।
जी।
मैंने नौ आवृत्ति श्री रामचरितमानस का पारायण किया और मानस भगवान की कृपा और करुणा जीवन में इस प्रकार से बरसी कि लाइन एकाएक घूम गई।
जी। जी।
फिर मैंने इसी लाइन से संस्कृत की पढ़ाई की और एक्चुअली इंटरमीडिएट तक वो हाई स्कूल तक हमारी संस्कृत थी।
जी। संस्कृत की पढ़ाई कब से शुरू की आपने? जी।
तो हमने उत्तर मध्यमा से फिर संस्कृत की पढ़ाई की, शास्त्रीय आचार्य की डिग्री प्राप्त की।
जी। जी। जी।
फिर राम जी के गुण को गाते गाते आज यहाँ इस मुकाम तक पहुँच गए हैं।
जी। आपने झारखंड और नेपाल, मुंबई जैसी जगहों पर कथाएँ की हैं, जैसा कि आपका वीडियो आता है तमाम तमाम चैनल भी आपका मनीष शुक्ल भैया जी के नाम से है। तो ये एकाएक आपके मन में कहाँ से, अभी आप बता रहे थे एक लाइन <clears throat> कि हमारे मन में ईश्वर की कृपा से एकाएक घूम गया, ये परिवर्तन कितनी उम्र से आया जब आप राम कथा करने लगे, ये कब की बात है?
परिवर्तन तो नहीं कहेंगे,
जी।
क्योंकि ये जो झुकाव था ये प्रारंभ से ही था।
जी। पहले से झुकाव था आपका राम जी के चरणों में।
हाँ, भगवत भक्ति मार्ग की तरफ मन पहले से ही झुका हुआ था।
जी।
लोग ताने भी मारते थे, हाँ, पढ़ाई लिखाई छोड़ करके नचनिया बजनिया बन रहा है।
जी जी जी। जी जी जी।
लेकिन फिर भी अपने मार्ग पर दुनियादारी की परवाह न करते हुए चलते गए और जिसका रिजल्ट आज आप सबके सामने है।
जी। बहुत लोगों का हमने देखा है, बहुत सारे कथाव्यास कथा करना शुरू करते हैं, एक दो साल कथाएं करते हैं, फिर बंद कर देते हैं, फिर अदर कुछ करने लगते हैं। आपका आने वाला साल कैसा रहेगा, कैसा आपको महसूस होता है? पहले से पता चल जाता है कि आने वाला भविष्य हमारा कैसा है।
मेरे जीवन में
जी।
इसके अलावा
जी।
इसके अलावा और कोई दूसरा जो व्यवसाय है कभी मन मस्तिष्क में बहुत दूर दूर तक भी नहीं आता,
जी। जी।
क्योंकि अब मेरे मन में भी ऐसी अनुभूति दिन प्रतिदिन यही उठती रहती है कि अब इसी में जीना है और इसी में मरना है, इसी यहीं से शुरू और यहीं पर।
जी। जी। इसे मरना है। एक आधे श्लोक जो आप कथा में बोलते हैं।
भाग्योदयेन बहुजन्म समर्जितेन सत्संगमं च लभते पुरुषो यदा वै। अज्ञान हेतु कृत मोह मदांधकार नाशम विधाय ही तदोदयते विवेका। सदगुरुदेव भगवान की बड़ी महिमा गाई गई है।
जी।
कहा गया भाग्योदयन बहुजन्म समर्जितेन। जब हमारा जन्म जन्मांतर का पुण्य उदय होता है, भाग्योदय होता है, तभी जीवन में श्रेष्ठ संतों का आगमन होता है और जिसके जीवन में श्रेष्ठ संत, श्रेष्ठ सदगुरु की प्राप्ति हो जाती है, उसे अपने परम लक्ष्य की प्राप्ति में किसी प्रकार का संदेह नहीं करना चाहिए।
जी।
वास्तव में जीवन में जब तक कोई सच्चा सदगुरु नहीं आया, जब तक किसी सदगुरु की प्रेरणा नहीं मिली, तब तक ये जीवन भवसागर से पार नहीं हो सकता।
जी।
इसके साक्षात उदाहरण हमारे सदगुरुदेव भगवान हैं। सदगुरुदेव भगवान की वाणी में ही विश्वास मान करके सदगुरुदेव भगवान के चरणों में नित्य प्रति ध्यान करते हुए मैंने अपनी यात्रा शुरू की और आज गुरुदेव भगवान की ऐसी अनुकंपा, ऐसी करुणा, ऐसी कृपा बरस रही है, इसका वाणी से वर्णन नहीं किया जा सकता।
आपके पुराणों में लिखा है सबसे बड़ा आश्रम गृहस्थ आश्रम होता है और आप गृहस्थ आश्रम में जी भी रहे हैं। पारिवारिक आपका कैसा जीवन कट रहा है?
गृहस्थाश्रम और विरक्ति मार्ग का, संन्यास आश्रम का जीवन ऐसा है।
जी।
विरक्ति का मार्ग यह है बाईपास होकर के निकल जाना।
जी।
और गृहस्थ आश्रम क्या है? गृहस्थ आश्रम है कहीं पर मेला लगा हुआ हो, बीच में भीड़ भाड़ के रास्ते से अनेक प्रकार के प्रपंचों से उलझते हुए बच करके मार्ग को पार कर जाना गृहस्थ आश्रम का मूल स्वरूप है।
जी। जी जी। जी। जी।
अब बाईपास मार्ग होकर के तो आप आराम से रास्ता पार कर सकते हो, सब लोग निकल सकते हैं, लेकिन जो अपनी गाड़ी को चला करके भीड़ भाड़ के क्षेत्र से जहाँ पर अनेक प्रकार की बाधाएं हों, उन सब बाधाओं को झेलते हुए जो अपना मार्ग प्रशस्त करता है, श्रेष्ठ साधक वही कहलाता है।
सब लोग जी। जी।
भक्त भक्ति का जो मूल सोपान है, गृहस्थ आश्रम से बड़ा और कोई आश्रम है नहीं।
जी। जी। आपका गृहस्थ आश्रम जी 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 बताइए बताइए।
क्योंकि क्यों क्योंकि एक और बात मैं कहना चाहूँगा, ये विरक्ति आस वैराग्य क्या है? विरक्ति का मतलब जैसे ऊपर सोया हुआ व्यक्ति, ऊपर सोया हुआ व्यक्ति के गिरने की प्रायः संभावना बनी रहती है, लेकिन जो ज़मीन में ही सोया हुआ है फिर उसके गिरने की संभावना समाप्त हो जाती है।
जी। जी। समाप्त हो जाती है।
हाँ, इस मार्ग पर चलने वाला साधक यदि अपने परम लक्ष्य को प्राप्त करता है तो उससे बड़ा और साधन और उससे बड़ा मार्ग इस संसार में नहीं। दूसरी एक और बात है, क्योंकि इस गृहस्थ आश्रम के द्वारा ही अन्य आश्रमों की जीविका चलती है।
जी।
अन्य आश्रम के जो साधक हैं वो भी गृहस्थ आश्रम पर ही निर्धारित हैं।
जी जी।
भाई साधक लोग जो वैराग्य मार्ग पर आ, निकलते हैं, थोड़ी सी अपनी अपनी जीविका पेट के लिए चार पांच घर का भी प्रयोग करते हैं तो उनको भी गृहस्थों के पास जाना पड़ता है।
जाना पड़ता है। जी।
तो क्योंकि गृहस्थ आश्रम के बगैर और सारे आश्रम की सिद्धि नहीं हो सकती, इसीलिए मेरे विचार से गृहस्थ आश्रम सर्वश्रेष्ठ है।
जी। महाराज जी, एक सवाल मेरे मन में काफ़ी देर से उठ रहा है। बचपन में जब आपने एक रामायण गाना और हारमोनियम वगैरह बजाना जब आपने शुरू किया, आपके पिताजी, आपकी माताजी या भी जो भी परिवार के वरिष्ठ रहे होंगे, वो आपको रोकते टोकते नहीं थे?
सब लोग समझाते थे, बेटा हर माँ बाप को, हर सुहृदों को चिंता होती है कि हमसे संबंध रखने वाला बच्चा कहीं अपने लक्ष्य से भटक ना जाए।
जी।
इसीलिए और दूसरी बात ये भी है, ये कलिकाल का प्रभाव भी है, क्योंकि यहाँ पर वैसे तो जो जीवन के चार पुरुषार्थ हैं, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष।
जी। जी जी जी।
लेकिन पहले तो क्या आया है, चारों पुरुषार्थों में पहले धर्म है।
जी।
लेकिन आज की विडंबना ये हो गई है, सर्व सब लोग धर्म को तो पीछे छोड़ते जा रहे हैं, अर्थ को प्रधानता देते हैं।
जी।
इसलिए अर्थ की दृष्टि से हर कोई व्यक्ति यही चाहता है कि मेरा बेटा कहीं जा कर के नौकरी करे, खूब रुपया कमाए। अध्यात्म के प्रति लगाव होता है, लेकिन धीरे धीरे जब कुछ सफलताओं का मार्ग प्रशस्त होने लगता है तो लोग उसका सपोर्ट करने लगते हैं।
जी।
प्रारंभ में धर्म कर्म के मार्ग पर चलने वाले पथ पर आपको बहुत कम लोग मिलते हैं।
जी।
धर्म और अधर्म में ही अंतर है।
आपको यहाँ, आपको आपकी दिशा परिवर्तन करने वाले कौन थे, आपके गुरु कौन थे? कोई कोई ना कोई तो मिला रहा होगा आपको बचपन में जो आपकी दिशा को यहाँ तक परिवर्तित किया, आप जबकि आपको यहाँ ला के स्थापित कर दिया। आज आप अपने देश के तमाम राज्यों में कथाएं कर रहे हैं। कहाँ से आपको आपको कौन मिला है ऐसा दिशा निर्देश देने वाला कि आप यही करिए, यही करते रहिए आगे, और आपके मन में दृढ़ संकल्प हो गया कि हम यही करेंगे तो करेंगे, ऐसा आपके मन में कहाँ से आया? क्या आपको मन में स्वयं पहले से ही था या किसी ने आपको मोटिवेट किया?
हमारे परम पूज्य सदगुरुदेव भगवान, जिनके साथ हमने कुछ क्षण बिताए हैं,
जी।
जब गुरु जी के सानिध्य में रहते थे तो गुरु जी यही शिक्षा देते थे कि बेटा हम नाम नहीं ले सकते, हम नाम कैसे ले?
जी जी जी। चलिए कोई बात नहीं, नाम गुप्त ही रखिए, कोई बात, कोई ज़रूरी नहीं कि नाम ही बताएं।
हाँ।
तो
हमारे सदगुरुदेव भगवान यही कहते थे, बेटा रामचरितमानस का अध्ययन करो।
जी।
और मैंने गुरु जी की वाणी का केवल जो गुरु जी ने आदेश दिया वही किया, बस आगे मैंने कुछ सोचा नहीं था। रास्ता चलते गए और अपने आप लक्ष्य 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 मिलता गया।
कारवां कारवां जुड़ता गया आपके साथ। जी। लगभग आज तक जो भी आपके इतिहास में लगभग आज तक आपने कितनी कथाएं की होंगी सबको मिलाकर, एक कथा नहीं, देवी भागवत, रामकथा भागवत, सबको मिलाकर आज तक लगभग कितनी कथाएं हो गई वहाँ आपके जीवन में?
सौ प्लस हैं।
सौ प्लस। सौ प्लस के अनुभव, जो आपका सौ प्लस का अनुभव है क्या बोलता है आगे वाले आपके जीवन में? ये सौ कथाएं आपकी कैसी रहीं आगे वाले जीवन में, क्या ये आपके ऊपर क्या प्रभाव डालेंगी?
कथाओं का हमारे जीवन में शुरू से लेकर के और अब तक
जी।
कथाओं के माध्यम से जो बातें मैं दूसरों को बताता हूँ, हमारी अपनी ही बातें कभी-कभी कोई ऐसा मार्ग आ जाता है जहाँ पर मन विचलित होने लगता है तो अपनी ही बातें मोटिवेट करती हैं।
जी। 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 जी।
तो बस भगवान की कृपा बनी रहे, ऐसे भगवान का नाम स्मरण, नाम गान चलता रहे। बस यही भगवान से और सदगुरुदेव भगवान से हाथ जोड़ करके करबद्ध प्रार्थना।
एक लाइन बस थोड़ा सा जरा सा हमारे दर्शक आपको सुन लें, ऐसे हल्का सा बस, क्योंकि साज भी नहीं, जब तक साज नहीं तब तक आवाज़ निकलती नहीं, मैं भी जानता हूँ। तो ऐसे एक लाइन
अब देखिए, ये दूसरे का रचित गीत है, इसलिए नहीं।
तो अपना आप स्वयं है।
एक एक गीत मैंने स्वयं रचना की है और इस समय वो गीत वायरल भी हो रहा है।
जी जी, वही सुना दीजिए। जी जी, सुनाइए।
भजन के बिना इस देह की शोभा नहीं होती।
हाँ जी जी।
इस समय दो साल पहले
तो शोभा तो देह की बनती है, तमाम हीरे जवाहरात सोने चांदी पहनने से लोग कहते हैं कि तमाम तरह के मेकअप कर लेने से देह की शोभा लोग बना लेते हैं, लेकिन आप संत हैं, आपकी भाषा में क्या होता है, ऐसा क्या है?
बसनहीन नहीं सोह सुरारी, सब भूषण भूषित वरनारी।
जी। जी।
जैसे बड़ी ही सुंदरी युवती हो,
जी।
रूपांगना हो, रूप यौवन संपन्न स्त्री हो, उसको समस्त आभूषणों से आवेष्टित किया कर दिया जाए, तन पर एक कपड़ा ना डाला जाए तो जैसे उसकी शोभा होगी।
जी। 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 जी।
ऐसे इस जीवन में सारी सुख सुख सुविधाओं को प्राप्त कर लिया जाए, भजन ना आए, ऐसे ही इस देह का संबंध भजन से है।
जी। जी।
भजन के बिना इस देह की शोभा
पंखा चला दे महाराज।
भजन के बिना इस देह की शोभा बन नहीं सकती।
जी।
और इसी पर एक लाइन है कि भजन बिना दहिया ना सोहे रामा, भजन बिना दहिया ना सोहे रामा, भजन बिना दहिया ना सोहे रामा, भजन बिना दहिया ना सोहे रामा।
ये दिखा दीजिए भाई महाराज जी का पूजा घर है। लड्डू गोपाल जी विराजमान है यहाँ सारे देवी देवता हैं। महाराज जी जरा बताएँगे थोड़ा और कैमरा क्लोज करिए। ये जो पीतल की मूर्तियाँ रखी हैं इसमें कौन कौन है? साइड ऐसे बताते चलिए। उधर किनारे किसकी मूर्ति है? उधर हनुमान जी हैं किनारे?
वो हनुमान जी हैं, वो सरस्वती मैया हैं, वो राम दरबार की प्रतिमा है,
जी उसके बाद? जी। वो ये केवल पीतल वाली में बताइए क्योंकि इसमें कम समझ में आता है।
ये राधा कृष्ण जी हैं, आ, ये शालिग्राम भगवान हैं, वो भी राधा कृष्ण हैं, ये लड्डू गोपाल हैं, वो लक्ष्मी नारायण हैं।
जी। जी। जी जी जी। देखिए साथियों ये है महाराज जी का पूजन घर और अभी आपने महाराज जी को सुना। महाराज जी ये पुस्तकें आप इसका अध्ययन करते हैं क्या?
जी, ये डोंगरे परम आदरणीय पूज्यपाद डोंगरे जी महाराज से बड़ी प्रेरणा मिली है भागवत रहस्य, इसका मैंने अध्ययन किया और डोंगरे जी महाराज ने जो बातें कही हैं, जो अध्यात्म से जोड़ करके कथाओं को प्रकट किया है, उसका हमारे जीवन में बड़ा प्रभाव पड़ा और हमारी कथाओं के माध्यम से आपकी वाणी का कुछ अंश प्राप्त होता है।
इसमें जी। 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 जी।